आईए बात कर लेते हैं नेक्स्ट कॉलर से जी नमस्कार स्वागत है आपका नमस्कार जी मैं मुकार जाट जाट से बोल रहा हूं मेरी वाइक को थाइराइट भी है बाल भी जाटा और पार्किंग सन भी है और गोंसियां अल्रेडी खा रही है जरज के लिए अच्छा कितने दिन से ले रहे हैं गोंसियां दस दिन से ले रहे हैं डोक्टर साब कैसी तब यह ते कुछ फाइदा शुरू हुआ बहुत फाइदा हुआ उससे एक साल से तकलीफ पा रहे थी बहुत फाइदा है उसको थाइराइट में है बाल भी जड़ता पार्किंग अधर में 8.2 चला गया है ऐसे मॉर्णिंग वाट भी करता हूं आपके वहां से हमने सिर्का मंगे जैतुन का भी तो मेरे लिए मेरी वाइप का भी बता दीजिए सर जैतुन का सिर्का आपने सही लिया है डापटिस कंट्रोल करेगा लीवर को मजबूर करेगा कि वह और ये जो 100-200 ग्राम आपने खरीदा होगा गौन सिया ये खतम होते होते है आपकी वाइफ दर्द से तो निजात पा सकती है अब रहा उनका ये के थाईराइड थाईराइड की विज़े से बाल उनके जड़ते हैं तो थाईराइड को ठीक कर लीजे वो गोली जरूर खाई पांच-छे महीने में छूट जानी चाहिए आपके डॉक्टर के मश्वरे से छूटेगी तीरे-दीरे कम करेगा वह मैंने इसका लिखता हूं आप लिखिए देखिए 300 ग्राम धनिया 300 ग्राम धनिया और 100 ग्राम आंवला इस सब सुका मिलता है और 100 ग्राम आपको लेना है मेथी सब मेथी का दाना और 100 ग्राम आप ले लिजे गौन मौरिंगा मौरिंगा का गौन जैसे गौन सिया आपने हासिल किया वैसे ही गौन मौरिंगा इसका पाउडर वनाके एक चम्मच या तीन-चार ग्राम सुबह उस गोली के साथ या उस गोली के बाद या उस गोली से पहले जो आप थायराइट की खाते हैं और इसी तरह शाम को भी दीज किजे क्योंकि समय यहां पे बहुत कीमती है कि अपना कीमती वक्त निकालके ही हकीम सभी के लिए यहां पर उपस्तित हैं आप सभी के लिए टीवी का कव लिम कम कीजिए रेंज में और मैं 50 गेजु में बतास वर्ष है, और मेरे को पिशाव की प्रोब्लम है, मेरे को बार बार पिशाव आता है, और कई वार छीख के साथ, और हंचने के साथ ये पिशाव निकल जाता है, और वो रुपता नहीं है, रोग नहीं सकती में. डाइबिटीज वगेरा तो नहीं है आपको? पनवारी के पास कथा होता है, ये कथा लेना है सो ग्राम, सो ग्राम कथा और सो ग्राम आता है गौन मौरिंगा, गौन मौरिंगा, सो ग्राम असली वाला लेना, कथा भी अच्छा और गौन मौरिंगा भी सो ग्राम, और सो ग्राम लाजवन्ती, लाजवन्ती एक दवा का न नाम है जो हम जिसके पत्ते को छूते हैं वो पत्त एजडब मुर्जा जाता है उसके बीच को लाजवन्ती कहते हैं लाजवन्ती 100 Gram और रसवन्ती 100 Gram इन सब को 2300 बान लेखासि पाउडर बना ले और चने या मतर की बराबर गोलियां बना ले या इतना पाउडर इसका आप दिन में दो बार खा सकते हैं पानी के साथ आप ये मैटेरियल अगर खतम कर लेंगे तो इसके खतम होते होते हैं आपकी परिशानी ठीक होना मुम्किन है नेक्स्ट कॉलन है हिर्दे कोटा से हमारे साथ स्वागत है आपका जी नमस्कार बताएए जी आदा पर गोड़ी पर खाल जी तो इसको जो जो श्राइटिस की पर आप दिना जी तो इसको नहीं हो रहा है जी कि सौराइसिस का एक बहुत अच्छा नस्खा भी है और युनानी में इसका इलाज है लेकिन सबर चाहिए दो-चार महीने तो आपको सबर करना चाहिए एक महीने में अच्छा रिजल्ट आता है और उसमें क्या करना है आपको कि अ देखिए अलसी धनिया सौफ अलसी धनिया सौफ बड़ी इलाजची बड़ी जो काली वाली इलाजची होती है एक तो छोटी होती है जिसे हरी इलाजची कहते हैं बड़ी इलाजची आ जो गिराम यह सब लीज़ें अलसी धनिया सौफ बड़ी इलाजची और आपको लेना है कलौन जी का नमक नमक कलौन जी भी कहते है ऐस्टेक कललौन जी भी कहते हैं कलोंजी का एस्टेक हम लोग आसान जबान में लवक कलोंजी कहते हैं और इसको जोहर कलोंजी हम अपनी जबान में कहते हैं ज़रा मुश्किल से मिलागा इन सब का पाउडर बनाए घर में और एक गिराम सुबा एक गिराम शाम ये पाउडर बच्ची को देना शुरू करें आ ये मैटेरियल जो मैंने आपको 400-500 ग्राम बताया ये खतम होते होते आपकी बच्ची का ठीक होना मुम्किन है लेकिन एक हिदायत भी है के जहां पर सुराइस है वहां पर अक्सर जो हुती है सोजिस होती जलन होती है खुजाता आदमी मैं तो नाखून से नक कुझा आए हाथ से सैला लें ऐसे करकर सैला ये करें और उसपर तेर लगाते रहें तेर लगाएंगे तो उसके खुरंट अपना चुटेंगे आपको निकलने बंद हो जाएंगे, पुराने ठीक होने चुरू हो जाएंगे, मुझे मीदे बच्ची का ठीक होना मुमकिन है। चलिए नेक्स्ट कॉलर हैं, कलावती एहमदाबाद से हमारे साथ स्वागत है आपका। हालो। हालो। हान जी मैं, बताईए। मेरे ना, अभी मैं एंदवार से बोल रही हूँ, मेरे ना, राइस साइड का पूरा हाथ में बहुत दर रेता लो तीर तक और गुतने तक रेता है। और मेरे को ना, डाइविडीज का फास्टिंग फोड़ा ज्यादा आरा है, बाकि दूसरा वाला सही है। हालो। ठीक है मैं समझ गया, आज एज बता दें तो अच्छा होगा। तो ये फास्टिंग के सुगर कम करने के लिए क्या नुक्सा है। और मेरे ये हाथ में बहुत दर्ट रेता है कि मैं। पूरा, कुछ भी काम करते हूं ना, तो बहुत। ठीक है, ठीक है। अच्छा फास्टिंग ठीक करने के लिए रात में थोड़ा कम खाना काया करें। और अगर आप खरीद सकते हैं तो जैतुन का सिर्का दो तीन चम्मच रात को पानी मिलाकर पिया करें। जैतुन का सिर्का तो इससे आपकी फास्टिंग ठीक होना मुम्किन है। रोजाना पिलिया करें एक वक्त रात को सोते वक्त। इससे भी एहम मसला है आपके दर्द का हाथ का और पैर का यह कभी-कभी बहुत तकलीफ देता है। तो उस हाथ का थोड़ा इस्तेमाल कम करें। एक्सरसाइज बता रहा हूं करें। और गौन सिया ले लें। गौन सिया आदा आदा ग्राम सुबा शाम खाएं। तो आपका यह ठीक होना मुम्किन है। एक्सरसाइज के तोर पर देखिए। यह एक्सरसाइज आपको रोज़ाना दो-चार मिनिट करनी है। एक एक मिनिट करके चार बार में करें और एक ये पूरी तरह इसको मोड़ दीजे ये आपको दो चार मिनिट करनी हैं दस दिन बाद आपके रिए जर्ट आएंगे इसके और आपको फाइदा होने लएगा गौन से आदादा गिराम सुबह शाम जरूर ले नेक्स्ट कॉलर है राजवन लखनों से हमारे साथ स्वागत है राजवन आपका राजवन कुमार दुबे हां जी मैं नर्फ टेड़ी नहीं होती बलकर नर्फ दब जाती है डिस्क में कहीं प्राबलम होती है जिससे हमारे कमर में दर्द होता है और इसके लिए आप गौंद से आ लिजे और काला गौंद एक आता है कड़वा होता है जायके में नकली बहुत मिलता है समाल के लिए और आदाद गिराम सुबा शाम खाए और बहुत जल्द आपको हो जाएगा लेकिन आपको ये घरेलू नुस्के आज से ही अपनाने शुरू करने होंगे कोई भी रौ माटिरियल अगर आपको नहीं मिल पाता है क्योंकि असली नकली में आपको पहचान करनी ही होगी तभी आप लोगों को राहत मिल पाएगी अगर आप हमारी कंपनी से मं सकते हैं लेकिन उसके लिए आपको इंतजार करना होगा क्योंकि असली ही आप तक पहुंचाया जाता है और आप फिर घर में खुदी पिसी पिसाए कोई भी चीज नहीं लानी है ये बहुत ही आप लोगों को एहम बात यहां पर बताते हैं हकीम सहाब तो हर एक बात का ख्य पर लगतार दिखाया जा रही है अगर बात करें अतिया हर्प्स की तो अतिया हर्प्स पांसों से जादस की फ्रेंचाइज ही है दर्श को देश भर में और यह एक ब्रैंडिक कंपनी है जिसके प्रमोटर फाउंडर रिसर्चर है हकीम सुलेमान खान सहब जी तो जुड़ि है कहाँ से म कआँ अठाओना है मेरे सवाल है कि मैरी मम में पैर में बहुत पानी लग जाता है बानी की बहुए तो दीन में बहुत ठार रहता है थो पानी पुरा पैर ठाल हो poeti अब आई तो खुजली बहुत होती है, खुजले खर गढ़ना हो जाता है, पुरा खुजली करकर के, और सफे सफें दाग हो जाता है. देखें, आपने पहले भी शायद फोन किया है, और कोई कॉल मेर पाइसी नहीं आई, इसके इस शरीर के दो रंग हो, तो आपको मैंने नसका बताया भी था, और आपको फिर बतायता हूं, अगर आपको चाहिए, तो आप लिख लें, और ऐसे बार बार फोन करेंगे, और जाया होगा, अपने लिए आप, मैंने इसका बना लें, अलसी, अलसी लीजे, इस सो गिराम, और धनियां सो गिराम, सौफ सो गिराम, और सौट सो गिराम कलोंजी का नमक नमक कलोंजी कहते हैं या ऐस्टेक कलोंजी भी कह सकते हैं इनको मिला लीजे आपस में एक एक गिराम जा डेर डेर गिराम सुबा शाम खाया करें तो आपको फाइदा होना मुम्किन है आपकी मम्मी को तो अगर कुछ ऐसा हो गया है जो किसी सूरट ठीक नहीं होता तो मैं उनको नुस्खा बता सकता हूँ अगर आपके फैमिली डॉक्टर इसका इलाज कर सकते हैं बहुत आसान है तो वो कर ले और मैं उनके रोग से पूरी तरह वाकिफ नहीं हो सका चलिए तो आप एक बार हमारी हेलपलाइन नंबर पर बात कर लीजेगा जरूर आपको उचित समाधान प्राप्त हो जाएगा हकीम साहाम जब बात हमने अभी कॉलर से जुडने से पहले की थी कैंसर और किड्नी को लेके क्या ये एक ऐसी बिमारी भी हो सकती है कि हम पहले से ही कोई देशीन उसके अपना ले और हमें बहुत बड़ा कोई इलाज ना कराना पड़े किड्नी डालेसिज वाली अगर प्रॉब्लम आ जाती है या फिर हमें कोई भी हार्ट संब्धी प्रॉब्लम आ जाती इतनी बड़ी-बड़ी परेशानी है कि व्यक्ति जब सुनता है त भगवान ने ऐसी कोई बीमारी ने बना जिसका इलाज उससे पहले ना भीज दिया गया हो लेकिन अगर किसी चीज़ का इलाज नहीं हो पाता तो उसके दोशी हम है क्योंकि हमें मर्ज के बीमारी के शुरू में इलाज करना चाहिए कोई भी बीमारी पहले दूसरे स्टेश पर बहुत आसानी सा काबू आती है लेकिन जब कोई चीज बिलकुल खतम हो जाए मुर्दा हो जाए तो उसके बाद उसका इलाज नामकिन हो जाता है चाहिए वो कोई भी मर्ज हो तो किड़नी अगर आपको इंप्रेस करती है तो किड़नी के लिए आपको अच्छी दवाय है जैसे ही आपको परिशानी शुरू हो आप उसका बहतर इलाज ले चाहिए कोई भी बीमारी हो दुनिया की वो पहले दूसरे दरजे में जब होती है तो कंट्रॉल करना आसान होता है वरना तो टीबी का भी इलाज नहीं हो पाता अगर वो हाथ से निकल जाए पहले दूस इश्वर ने आपको इतना खुबसूरत शरीर दिया है इसका ख्याल आपको ही रखना होगा अगर आपको कोई भी रोग लगता है कि हमारे शरीर में कोई तकलीफ हो रही है तो आप पहले समझ जाए कि आयरवेद उपचार कराएए युनारे पदिती से जुड़िए प्राक रहते आप एक सही उपचार अपना लेंगे तो अगर आप लोग हमसे जुड़ना चाहते हैं घरेलू उपचार जानना चाहते हैं युनारे पदिती से जुड़ना चाहते हैं तो बस आप लोगों को करना क्या है इन नंबर्स पर कॉल करना है जो आपके सामने लगतार दिख बखाय जा रही है।